जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, आज की वीडियो उन बच्चों के लिए है जो BA के बाद जॉब को लेकर परेशान हैं। यदि आप आज की इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। आप डिसीजन ले पाएंगे कि आप BA के बाद कौन सा कोर्स करना चाहिए जिससे आप महीने के लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। मैं आपको पांच ऐसे कोर्सेज बताने जा रहा हूं जिनको करके आप महीने के लाखों रुपए कमा सकते हैं। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए कंप्लीट वीडियो देखना होगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके की इंफॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूं। तो साथियों, बात करेंगे नंबर फाइव पर। साथियों, नंबर फाइव पर है, आज की डेट में आपको पता है कंप्यूटर का कितना स्कोप है। कंप्यूटर में भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, जैसे आप डिजिटल मार्केटिंग का हो गया, वेब डेवलपमेंट का हो गया, आप एनिमेशन का हो गया, बहुत सारे कोर्सेज हैं आप जिनको करके आप अपना करियर बना सकते हैं। यानी कि यदि आपका कंप्यूटर में थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट है और आपने BA किया है तो आप परेशान ना होइए। आप ऐसा नहीं है कि एमसीए वालों को जॉब मिलती है, बीसीए वालों को जॉब मिलती है, बीटेक सीएस वालों को जॉब मिलती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यदि आपका कंप्यूटर में इंटरेस्ट है तो आप छह महीने एक साल की जो शॉर्ट टर्म डिप्लोमा कोर्सेज हैं उनको करके आप अपना करियर बना सकते हैं। जैसे आपका डिजिटल मार्केटिंग का है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का है, नेटवर्किंग का है, वेब डेवलपमेंट का है, एनिमेशन का है, तो कंप्यूटर में पंद्रह से भी ज्यादा डिप्लोमा कोर्सेज हैं और जिनको करके अच्छा खासा सैलरी पैकेज है और कंप्यूटर का कभी भी स्कोप कम होने वाला नहीं है। तो नंबर फाइव पर आप क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर के डिप्लोमा कोर्सेज करके अपना करियर बना सकते हैं। बात करें साथियों नंबर फोर पर, तो नंबर फोर पर है साथियों आप लॉ की तरफ जा सकते हैं। यानी कि यदि आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है तो आप क्या कर सकते हैं, एलएलबी कर सकते हैं। एलएलबी करने के बाद में जो जॉब ऑप्शंस हैं बहुत ज्यादा हैं। ऐसा नहीं है कि एलएलबी करने के बाद सिर्फ और सिर्फ आप अपना प्रैक्टिस ही कर सकते हैं, आप एडवोकेट ही बनेंगे, ऐसा नहीं है। एलएलबी करने के बाद में आपके पास पंद्रह से भी अधिक ऑप्शन हैं। आप कंपनी के लीगल एडवाइजर बन सकते हैं, बैंकिंग सेक्टर में करियर बना सकते हैं, आप इंडियन आर्मी में जा सकते हैं, बहुत सारे करियर ऑप्शन हैं। इस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, तो वो भी आप प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हैं। बात करें साथियों नंबर तीन पर, तो नंबर तीन पर है साथियों आप क्या कर सकते हैं, यदि आपका टीचिंग में इंटरेस्ट है, आपको टीचिंग लाइन में जाना है तो आप अपना बीएड कर सकते हैं, बीएड या डीएलएड कर सकते हैं। यदि आपको प्राथमिक में जाना है तो आप डीएलएड कर सकते हैं। और यदि आपको अपना टेंथ लेवल तक, ट्वेल्थ लेवल तक टीचर बनना है तो उसके लिए आप अपना क्या कर सकते हैं, बीएड कर सकते हैं और अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं। बात करें साथियों नंबर टू पर, तो नंबर टू पर है साथियों आप क्या कर सकते हैं, अपना एमबीए कर सकते हैं। यदि आपको बोलना अच्छा लगता है, कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी है, आपको as a team leader work करना अच्छा लगता है, प्राइवेट सेक्टर में आपको जाना है, तो आज की डेट में जो सबसे बेस्ट कोर्स है वो क्या है आपका एमबीए। तो नंबर टू पर आप एमबीए कर सकते हैं। एमबीए आपका अलग अलग ब्रांचेस में कराया जाता है, जैसे आप एचआर में, फाइनेंस में, मार्केटिंग में, आईबी में, तो आप इसमें अपना एमबीए करके करियर बना सकते हैं। एमबीए करने के बाद में जो सैलरी पैकेज है काफी अच्छा है, तो आप एमबीए करके अपना करियर बना सकते हैं।
बात करें साथियों नंबर वन पर, तो नंबर वन पर है साथियों आप अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं, यानी कि आप अपना एमए कर सकते हैं। जिस भी सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट है उस सब्जेक्ट से आप अपना एमए करिए। एमए करने के बाद आप अपना टीजीटी, पीजीटी और आपका जो कॉलेज यूनिवर्सिटी में आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। इस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है कि यदि आप एमए करेंगे तो उसके क्या बेनिफिट हैं। तो साथियों इसमें आपको कौन सा कोर्स बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो अपने एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी तरफ से मेरे लिए मोटिवेशन यही होता है। तो चलिए साथियों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।